हेलो एवरीवन, मैं हूं Pawan Negi और आज के वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं class twelfth chemistry chapter five surface chemistry और ये इस सीरीज़ का सिक्स्थ पार्ट है। तो इससे पहले वाले पार्ट में हम लोग देख रहे थे about the electrical properties of colloids. तो उसी से रिलेटेड एक फिनोमिना है जिसको हम कहते हैं इलेक्ट्रोफोरेसिस। नाम से पता चल रहा है इलेक्ट्रो का मतलब चार्जेस या इलेक्ट्रिक फील्ड इसमें इन्वॉल्व है। तो क्या है electrophoresis? The phenomena of movement of colloidal particles under an applied electric field is called electrophoresis. ठीक है, तो अगर हम क्या करेंगे, जो कोलाइडल पार्टिकल है उसको रखेंगे इन द इलेक्ट्रिक फील्ड, तो आपको पता है जो कोलाइडल सोल्यूशन है पहले तो वो एक हेट्रोजीनियस मिक्सचर है, तो ये हेट्रोजीनियस मिक्सचर आपको दिखाई भी दे रहा है। और हमने कहा कि जो कोलाइडल पार्टिकल हैं या डिस्पर्स फेज के पार्टिकल हैं उनके ऊपर चार्ज होता है, वो पॉजिटिव नेगेटिव कुछ भी हो सकता है, राइट। तो अगर हम क्या करेंगे, इसको इलेक्ट्रिक फील्ड में रखेंगे तो जो डिस्पर्स फेज के पार्टिकल हैं they will migrate towards the oppositely charge terminal, right. तो इसमें आप देखिए बिफोर का मतलब है जब तक हमने इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाई नहीं किया है या ऑन नहीं किया है तब तक ये कंडीशन है। तो तब तक देखिए जो, जो डिस्पर्स फेज के पार्टिकल हैं जो आपको पिंक कलर में दिखाई दे रहे हैं स्क्रीन पर, वो इस यू शेप्ड ट्यूब में डिस्ट्रीब्यूटेड हैं और दोनों जगह डिस्ट्रीब्यूट हैं। जब आप इलेक्ट्रिक फील्ड को ऑन करते हो तो आप देखते हो कि लेफ्ट साइड में इन डिस्पर्स फेज के पार्टिकल का कॉन्सेंट्रेशन बढ़ गया है, राइट। लेफ्ट साइड में या लेफ्ट वाले टर्मिनल में इन डिस्पर्स फेज के पार्टिकल का जो कॉन्सेंट्रेशन है वो बढ़ गया है। तो वो कॉन्सेंट्रेशन बढ़ने का मतलब है कि डिस्पर्स फेज के पार्टिकल अभी लेफ्ट साइड में आपको ज़्यादा दिखाई दे रहे हैं। इसका मतलब है इन्होंने माइग्रेट किया है under the applied electric field. क्योंकि ये पॉजिटिव टर्मिनल की तरफ माइग्रेट किए हैं, it means they possesses negative charge. तो यहाँ पर जो डिस्पर्स फेज के पार्टिकल हैं they are negatively charged. ठीक हो गया। तो कई बार हम इससे ये भी पता कर सकते हैं कि जो डिस्पर्स फेज हैं उनके पार्टिकल के ऊपर कैसा चार्ज है। तो यहाँ कॉन्सेंट्रेशन आपको बढ़ी हुई दिख रही है और कई बार यहाँ तो हमने अपनी कन्वीनियंस के लिए इनको पिंक कलर से दिखाया है, कई बार जो डिस्पर्स फेज है उनका कलर स्पेसिफिक कलर होता है और इधर आपको कलर की इंटेंसिटी बढ़ती हुई दिखेगी जिस तरफ डिस्पर्स फेज के पार्टिकल माइग्रेट किए हैं। तो ये है दोस्तों इलेक्ट्रोफोरेसिस, बहुत आसान है। इसके बाद है इलेक्ट्रोऑस्मोसिस। तो ऑस्मोसिस आप लोगों को पता है क्या है, सोल्यूशन वाले चैप्टर में हमने पढ़ा है the movement of particle of solvent.
ठीक है। तो through the semi permeable membrane, उसको हम क्या कहते हैं, ऑस्मोसिस कहते हैं। अब आप देखिए, अगर हम ऑस्मोसिस को इलेक्ट्रिक फील्ड के जरिए या इलेक्ट्रिसिटी की हेल्प से करवाते हैं तो उसको हम क्या कहेंगे, इलेक्ट्रो ऑस्मोसिस। बहुत आसान है। तो आपको ध्यान रखना है कि यहाँ पर केवल सॉल्वेंट के पार्टिकल ही मूव, मूव करते हैं cross the, across the, uh, semi permeable membrane, ठीक है। और यहाँ पर अगर आप देखेंगे कोलॉइड के केस में तो the phenomena of movement of molecule of dispersion medium, यहाँ पर भी सॉल्वेंट के पार्टिकल ही मूव कर रहे हैं, but they are moving under the influence of electric field, ठीक हो जाएगा। And whereas colloidal particles are not allowed to move is called electro osmosis. तो कोलाइडल पार्टिकल क्यों, why they are not allowed to move, क्योंकि उनका साइज बड़ा है और वो क्या नहीं कर सकते हैं, they can not move through the semi permeable membrane, क्योंकि साइज उनका बड़ा है तो वो पोर साइज जो होगा सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन में उससे पास नहीं हो सकते हैं। तो यहाँ पर आपको एक अरेंजमेंट दिखाई दे रहा है इलेक्ट्रो ऑस्मोसिस का। तो ये जो बीच वाला कंपार्टमेंट दिखाई दे रहा है जिसको मैं रेड मार्क कर रहा हूँ, इसमें कोलाइडल सोल्यूशन रखा है, कोलाइडल पार्टिकल रखा है। तो इसमें डिस्पर्स फेज भी होगा, डिस्पर्शन मीडियम भी होगा, राइट। अ, मतलब मान लीजिए डिस्पर्शन मीडियम वाटर है तो बीच वाले कंटेनर में भी वाटर है और उसमें डिस्पर्स फेज के पार्टिकल हैं, जबकि जो लेफ्ट वाला कंटेनर है या कंपार्टमेंट है उसमें प्योर वाटर है, और जो राइट वाला कंपार्टमेंट है जिसको मैं अभी रेड मार्क कर रहा हूँ उसमें भी क्या है, अ, प्योर वाटर है। ठीक हो गया। अब हमने क्या किया, इन कंपार्टमेंट में जिनको हम बी कंपार्टमेंट मान लेते हैं, इसको सी मान लेते हैं, इसको ए मान लेते हैं, तो ए बीच वाला है। तो अगर हम बी और सी कंपार्टमेंट में इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाई करें तो आपको पता है कि जो डिस्पर्स फेज के पार्टिकल है उनके ऊपर चार्ज होता है, मान लीजिए पॉजिटिव चार्ज है, और इसका ऑपोजिट चार्ज होता है डिस्पर्शन मीडियम के पार्टिकल के ऊपर, तो मान लीजिए नेगेटिव चार्ज है, राइट। तो ये केवल जो वाटर चार्ज है वो कहाँ है, केवल कोलाइडल सोल्यूशन में ही, ठीक है, जो बीच वाला कंपार्टमेंट है। तो मान लीजिए जो डिस्पर्शन मीडियम है वो नेगेटिवली चार्ज है, तो नेगेटिवली चार्ज जो वाटर है वो कहाँ मूव करेगा, it will move towards the positively charge terminal या compartment through the semi permeable membrane. तो सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन से पास हो रहा है, तो ये क्या है अभी, ये है, अ, ऑस्मोसिस। और आपको पता है जो कोलाइडल पार्टिकल है वो बड़े साइज के हैं, तो वो क्योंकि इनके ऊपर पॉजिटिव चार्ज है, इसके बावजूद भी ये नेगेटिवली चार्ज टर्मिनल की तरफ नहीं जा सकते हैं, because the semi permeable membrane will not allow them to pass through it. ठीक होगा। तो जो वाटर के पार्टिकल हैं वो इधर की तरफ मूव करेंगे, तो यहाँ वाटर की कंसंट्रेशन कम हो जाएगी ए वाले कंपार्टमेंट में, और इस कंसंट्रेशन को पूरा करने वाले, करने के लिए अगेन जो वाटर है वो कंपार्टमेंट बी से कंपार्टमेंट सी की तरफ आएगा। कंपार्टमेंट बी से कंपार्टमेंट सी की तरफ आएगा, तो यहाँ जो ट्यूब में पहले वाटर का लेवल था वो अभी कम हो जाएगा। तो जिस साइड में वाटर, जिस साइड की ट्यूब में वाटर लेवल कम हुआ है, ठीक है, तो यहाँ कैसा लेवल है, आ, कैसा चार्ज है, नेगेटिवली चार्ज टर्मिनल की तरफ में वाटर लेवल कम हुआ है, तो इसका मतलब वाटर यहाँ से इधर गया है, वाटर यहाँ से इधर गया, तो वाटर पे कैसा चार्ज था, नेगेटिव चार्ज। क्यों? क्योंकि वाटर यहाँ पर कोलाइडल फेज का वाटर, डिस्पर्सन मीडियम का वाटर पॉजिटिवली चार्ज टर्मिनल की तरफ मूव किया है, तो इसका मतलब इसके ऊपर नेगेटिव चार्ज, इसके ऊपर नेगेटिव चार्ज का मतलब जो डिस्पर्स फेज के पार्टिकल हैं उनके ऊपर पॉजिटिव चार्ज। तो देखिए हम सीधा-सीधा इससे भी पता कर सकते हैं कि डिस्पर्स फेज के ऊपर कैसा चार्ज होगा। तो अगर नेगेटिव वाले टर्मिनल से क्या हो रहा है, जो वाटर लेवल कम हो रहा है, तो उसका ऑपोजिट चार्ज डिस्पर्स फेज में होता है और इसका वाइस वर्सा भी करेक्ट होगा। तो ये बहुत सिंपल सा फिनोमिना है इलेक्ट्रो ऑस्मोसिस, ठीक हो जाएगा। इसके बाद हम देखते हैं coagulation of colloidal solution. Coagulation का क्या मतलब है, इसको बहुत इंपॉर्टेंट है हमें समझना, और बहुत एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, और डेली लाइफ में भी हम इसके कई सारे एग्जाम्पल देखते हैं। तो कोगुलेशन ऑफ कोलाइडल सॉल्यूशन, तो पहले हम समझते हैं कोगुलेशन से मतलब क्या है। The phenomena of precipitation of a colloidal solution by adding excess of an electrolyte is called coagulation, और इसको फ्लॉकुलेशन भी कहते हैं। इसका क्या मतलब है, हमने कोलाइडल सॉल्यूशन को प्रेसिपिटेट करवा देना है। प्रेसिपिटेट कराने का क्या मतलब आपको पता है, जब भी आप लैब में कुछ रिएक्शन कराते हैं तो कुछ चीज़ अगर प्रेसिपिटेट हो गई, इसका मतलब है वो भारी होकर नीचे सेटल हो गई on the bottom of the container. तो मान लीजिए ये एक कंटेनर है, इसमें कोई सॉल्यूशन हमने रखा है, तो सॉल्यूशन अगर रखा है तो सॉल्यूशन रखने का मतलब है कि जो सॉल्यूट और सॉल्वेंट के पार्टिकल हैं वो फ्रीली मूव कर रहे हैं और ये स्टेबल है, ठीक है। तो मान लीजिए कोई भी सॉल्यूशन है, ठीक है, ये है मान लेते हैं हम NaCl है, ठीक है, तो इसमें Na positive और Cl negative के पार्टिकल वाटर के पार्टिकल के साथ मूव कर रहे होंगे, they are not settled till yet.
अब अगर मैं इसमें क्या करूँ, A G N O three डालूँ, ये क्लोराइड का टेस्ट भी है दोस्तों, ठीक है। तो क्या होगा, ए जी पॉजिटिव यहाँ से, सी एल नेगेटिव यहाँ से, ये दोनों कंबाइन करके ए जी सी एल बना देंगे। और जैसे ही ए जी सी एल बनेगा ये क्या हो जाएगा, प्रेसिपिटेट होके नीचे बैठ जाएगा। तो मैं इसको दूसरे कलर से अभी दिखा देता हूँ, ग्रीन कलर से दिखा रहा हूँ। तो ये सेटल हो गया, नीचे बैठ गया। अभी ये सोल्यूशन में मूव नहीं कर रहा है, it is settle, settled on the bottom of the container, it is settled on the bottom of the container. ठीक हो गया। तो इसी फिनोमिना को हम क्या कहते हैं, कोगुलेशन या फ्लॉकुलेशन भी कहते हैं। अब ऐसा होता क्यों है, एक बात इसमें आपने ध्यान दी होगी, by adding excess of an electrolyte, जब आप एक्सेस ऑफ इलेक्ट्रोलाइट को ऐड करते हैं तभी ऐसा होता है। और आपको मैं शुरू से बता रहा हूँ कि थोड़ा बहुत अमाउंट इलेक्ट्रोलाइट का ज़रूरी होता है for the stability of colloid. ठीक है, अब मैकेनिज्म क्या है, मैंने आपको बताया कि जो कोलाइडल के पार्टिकल हैं वो चार्ज पार्टिकल हैं और सारे डिस्पर्स फेज के पार्टिकल के ऊपर एक ही टाइप का चार्ज होता है। तो मान लीजिए अभी हमारे पास जो डिस्पर्स फेज के पार्टिकल हैं वो कैसे हैं, नेगेटिवली चार्ज हैं। तो एक ही डिस्पर्स फेज का पार्टिकल आपको दिखाई दे रहा है, राइट, तो इसके ऊपर नेगेटिव चार्ज आपको दिखाई दे रहा है। ऐसे ही दूसरा पार्टिकल है, इसके ऊपर भी नेगेटिव चार्ज है। तो नेगेटिव चार्ज की वजह से, सेम चार्ज की वजह से ये एक दूसरे को क्या करेंगे, रिपेल करेंगे और ये आपस में नहीं जुड़ेंगे। आपस में जुड़ेंगे नहीं तो भारी नहीं होंगे, भारी नहीं होंगे तो नीचे सेटल नहीं होंगे। तो जो कोलॉइड की स्टेबिलिटी है वो किसकी वजह से है, due to the same charge present on the particles of disperse phase. अब जब हम एक्सेस ऑफ इलेक्ट्रोलाइट डालते हैं तो क्या होता है, तो इलेक्ट्रोलाइट में तो दोनों टाइप के चार्ज होते हैं, पॉजिटिव नेगेटिव। तो जो पॉजिटिव चार्ज है इलेक्ट्रोलाइट का, मान लीजिए आपने एक्सेस में डाला, आपने A L C L three डाला या एल्यूमिनियम का कोई सॉल्ट डाला, तो ये ए एल थ्री पॉजिटिव क्या करेगा, इसके पॉजिटिव चार्ज को न्यूट्रलाइज करेगा। अगर इसको आप काउंट करोगे तो two negative charge, two negative charge, two negative charge, तो ये सिक्स नेगेटिव चार्ज को न्यूट्रल करने के लिए एल्यूमिनियम के केवल दो आयन लगेंगे, क्योंकि एक आयन के ऊपर थ्री पॉजिटिव चार्ज है। ऐसे ही दूसरे में भी होगा। तो जब इनके चार्ज पूरी तरीके से न्यूट्रल हो गए तो अभी इनके बीच में कोई भी इलेक्ट्रोस्टैटिक रिपल्शन नहीं होगा, और नहीं होगा तो ये दोनों आपस में जुड़ जाएँगे और ऐसे ही दोनों ऐसे बाकी पार्टिकल भी जुड़ते जाएँगे। तो जब ये जुड़ते जाएँगे तो भारी होंगे, भारी होंगे तो नीचे बैठ जाएँगे। So this is what the coagulation of colloidal solution. ठीक है दोस्तों, अब इस कोगुलेशन से रिलेटेड कुछ रूल हैं जिसको हमने जानते हैं बाय हार्डी शुल्जे रूल से। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है हार्डी शुल्जे रूल। तो हार्डी शुल्जे रूल के दो स्टेटमेंट हैं। क्या कहता है पहला, the ion carrying the charge opposite to that of sol particle, मतलब disperse phase particle are effective in causing coagulation of the sol. और ऐसा होना भी चाहिए। देखिए यहाँ पर जो डिस्पर्स फेज के पार्टिकल के ऊपर चार्ज है वो नेगेटिव है, तो नेगेटिव का ऑपोजिट पॉजिटिव वाला ही तो कोगुलेशन कर पाएगा। तो पॉजिटिव के कोगुलेशन के लिए हमने ए एल थ्री पॉजिटिव को कंसीडर किया था, ठीक होगा। So ions carrying the charge opposite to that of sol particles are effective in causing coagulation. तो यहाँ पर क्या है, पॉजिटिवली चार्ज आयन क्या कर रहे हैं, कोगुलेशन कर रहे हैं। अगर सोल पॉजिटिव होता तो नेगेटिवली चार्ज आयन क्या करते, कोगुलेशन करते। दूसरी बात है, the coagulation power of an electrolyte is directly proportional to the fourth power of the valency of the active ion. Active ion किसको कहते हैं, ये वाला जो, जो क्या कर रहा है, कोगुलेशन कर रहा है। इस आयन को जिसकी हमने ऊपर बात की थी उसी को हम कहते हैं active ion. So the coagulation power of an electrolyte is directly proportional to the fourth power of the valency of the active ions. Greater is the valency of the active ion, the faster is the coagulation. ठीक है, तो यहाँ पर आप देखिए नेगेटिवली चार्ज सोल हम कंसीडर कर रहे थे, तो हमने क्या किया, एल जो एल्यूमिनियम थ्री पॉजिटिव क्या है आपका, एक्टिव आयन है, तो ये जो इलेक्ट्रोलाइट है जिससे एल्यूमिनियम आयन मिला उसकी जो कोगुलेटिंग पावर है, मतलब कितना आसानी से वो कोगुलेट कर पाता है, वो एक्टिव आयन के वैलेंसी, वैलेंसी का मतलब जिस आयन के ऊपर जितना चार्ज है उसकी वैलेंसी के फोर्थ पावर के प्रोपोर्शनल है। तो सीधी सी बात है, जितना ज़्यादा एक्टिव आयन के ऊपर चार्ज होगा उतना ज़्यादा क्या होगा इसका, उतना ज़्यादा इसका क्या होगा, कोगुलेटिंग पावर होगा। जैसे ए एल थ्री पॉजिटिव, ठीक है, और N M G two positive और एन ए पॉजिटिव। तो आप भी बता सकते हैं इनमें सबसे इफेक्टिव कौन होगा। जब इफेक्टिव का मतलब है जो बहुत कम अमाउंट में ही बहुत ज़्यादा, आ, सोल पार्टिकल्स का कोगुलेशन कर दे। तो जिसके ऊपर चार्ज ज़्यादा होगा, सीधी सी बात है, तो एल्यूमिनियम थ्री पॉजिटिव। सबसे कम कौन होगा, सोडियम पॉजिटिव। तो वही यहाँ पर एग्जाम्पल से भी समझाया है। For coagulation of A S two S three, ठीक है, ये आर्सेनिक सल्फाइड है जो कि एक नेगेटिव सोल है, तो कोगुलेटिंग पावर क्या होगी, एल्यूमिनियम की ज़्यादा होगी, then magnesium की, then sodium की। ठीक इसी प्रकार से अगर हम कोई पॉजिटिवली चार्ज सोल कंसीडर करें जैसे फेरिक हाइड्रोक्साइड, तो क्या होगा, कोगुलेटिंग पावर जो एक्टिव आयन है उसके वैलेंसी के फोर्थ पावर के प्रोपोर्शनल होगा। तो इस केस में एक्टिव आयन नेगेटिवली चार्ज होना चाहिए। तो ये कुछ आयन आपके पास लिखे हैं, तो जितना ज़्यादा इसका चार्ज उतना ज़्यादा इसकी कोगुलेटिंग पावर, ठीक है, तो इस ऑर्डर में होगा। अब आप देखिए जो हमने इलेक्ट्रोलाइट ऐड किया, मान लीजिए 10 एम एल ऐड किया और 10 एम एल से क्या हो जाता है, कोगुलेशन हो जाता है, तो 100 एम एल से तो हो ही जाएगा, ठीक है। तो मिनिमम कितना ऐड करना पड़ रहा है उसको हम कहते हैं coagulation value. So the minimum concentration of an electrolyte which is required to cause the coagulation of a sol is known as coagulation value. और ये किसमें हम एक्सप्रेस करते हैं, मिलीमोल्स पर लीटर, ठीक है। तो मैंने जैसे आपको बताया कि कोई इलेक्ट्रोलाइट की हो सकती है हमें मिनिमम अमाउंट जो है 10 एम एल डालनी ही पड़े या ऐड करनी ही पड़े in the, uh, sol, in the colloidal solution, तब जाके कोगुलेशन होगा। तो जब 10 एम एल से हो गया तो ऑब्वियस सी बात है 20 एम एल से तो हो ही जाएगा। तो हमें वो मिनिमम अमाउंट चाहिए, उसी को हम क्या कहते हैं, कोगुलेशन वैल्यू कहते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट टर्म है कोगुलेशन वैल्यू क्या होती है। तो हमने कहा the greater is the valency of the active ion, the lower is the coagulation value, ठीक है। जितना ज़्यादा क्या होगा, आ, जैसे हमारे पास दो इलेक्ट्रोलाइट हैं M G C L two और एन ए सी एल, तो अगर एक किसी पर्टिकुलर सोल का जो कि नेगेटिवली चार्ज सोल है उसका अगर हमें कोगुलेशन करना है तो इन दोनों में से किसकी अमाउंट कम लगेगी? आप वीडियो को पॉज करके सोच सकते हैं जवाब। तो किसकी अमाउंट कम लगेगी? ऑब्वियस सी बात है M G C L two का अमाउंट कम लगेगा। क्यों कम लगेगा? क्योंकि यहाँ मैग्नीशियम के ऊपर टू पॉजिटिव चार्ज है, ठीक है। सो जितना ज़्यादा वैलेंसी होती है एक्टिव आयन की उतनी ज़्यादा, उतनी कम होती है कोगुलेशन वैल्यू। तो कोगुलेशन वैल्यू किसकी है? इलेक्ट्रोलाइट की है किसी पर्टिकुलर सोल के लिए। और एक और बात, जितना कम कोगुलेशन वैल्यू होगी किसी पर्टिकुलर इलेक्ट्रोलाइट की वो उतना ज़्यादा इफेक्टिव माना जाएगा कोगुलेशन करने के लिए। वैसे भी इफेक्टिवनेस हम किसको करते, कहते हैं? कम अमाउंट में ही जो काम कर दे रहा है उसी को हम इफेक्टिवनेस कहते हैं। अगर किसी इलेक्ट्रोलाइट के बहुत ज़्यादा आपको अमाउंट यूज़ करनी पड़ रही है फॉर the coagulation तो वो इफेक्टिव कम होगा। तो आसान सी बातें हैं। तो ये हमने पढ़ा था coagulation of, coagulation of colloid. तो ऐसे कई सारे एग्जाम्पल आप घर में भी देख सकते हैं। मान लीजिए आप मिल्क लेते हैं, तो मिल्क मैंने आपको क्या कहा, ये भी एक इलेक्ट्रोलाइट है। तो इस मिल्क में अगर आप क्या कर दो, लेमन जूस ऐड कर दो, तो क्या होगा, आप जो जनरली सामान्य भाषा में जिसको कहते हैं दूध फट जाता है, तो उसमें जो प्रोटीन है वो कोगुलेट होके नीचे सेटल हो जाती है, आप उसका चीज़ बना सकते हो। तो ये भी क्या है, एक एग्जाम्पल है कोगुलेशन का। तो जो लेमन जूस है उसमें क्या है, उसमें है दोस्तों इलेक्ट्रोलाइट, ठीक है, क्योंकि एसिड है और एसिड भी एक इलेक्ट्रोलाइट होता है। तो और भी कई एग्जाम्पल आप सोच सकते हैं डेली लाइफ में। इसके बाद अगला जो टॉपिक हम देखने वाले हैं ये है protection of colloid. Protection of colloids, protection का मतलब है कोलॉइड को अगर कोगुलेट होने से बचाना है तो उसका क्या करना पड़ेगा, प्रोटेक्शन करना पड़ेगा। तो देखिए हमने आ, क्या कहा था कि कोलॉइड भी दो टाइप के होते हैं on the basis of interaction between disperse phase and dispersion medium particle. एक होता है लायोफोबिक, एक होता है लायोफिलिक। तो जो लायोफोबिक कोलाइड्स हैं they are not very stable and they are radially precipitated by addition of a small amount of electrolyte. So they are protected by addition of lyophilic colloid. तो जब हम कोलाइड को लायो, जब हम कोलाइड को क्या कर रहे हैं, कोagulate कर रहे हैं, इसका मतलब है उसकी स्टेबिलिटी को हम ख़त्म कर रहे हैं, राइट। और स्टेबिलिटी ख़त्म हम कैसे कर रहे हैं, by the addition of electrolyte. तो अगर आप दो कोलाइड को कंपेयर कर लो, एक है लायोफोबिक, एक है लायोफिलिक, तो लायोफिलिक काफ़ी स्टेबल होता है, हमने पढ़ा है, और लायोफोबिक बहुत कम स्टेबल होता है। तो इन दोनों को अगर आप कोagulation करोगे सेम इलेक्ट्रोलाइट से, तो बहुत कम अमाउंट ऑफ इलेक्ट्रोलाइट यूज होगा for the coagulation of lyophobic colloid, क्योंकि वो स्टेबल है ही नहीं, जबकि इसके कंपैरिजन में लायोफिलिक में आपको ज़्यादा अमाउंट ऑफ इलेक्ट्रोलाइट यूज़ करना पड़ेगा। तो हम क्या करते हैं, अगर लायोफोबिक कोलाइड को प्रोटेक्ट करना है तो इसमें हम क्या ऐड कर लेते हैं, इसमें हम ऐड कर लेते हैं लायोफिलिक कोलाइड। लायोफोबिक कोलाइड को अगर हमने प्रोटेक्ट करना है, प्रोटेक्ट करने का मतलब यहाँ पर है कि कोagulation होने से बचाना है। थोड़ा सा अगर हम आ, क्या करते हैं, इलेक्ट्रोलाइट ऐड करते हैं और हम ये चाहते हैं कि उसका कोagulation ना हो, तो इसी प्रोसेस को हम कहते हैं प्रोटेक्शन ऑफ कोलाइड। और उसके लिए हमें क्या करना पड़ता है, उसके लिए हमें लायोफिलिक कोलाइड ऐड करना पड़ता है, ठीक है। So the process of protecting the lyophobic colloids from precipitation or coagulation by the electrolytes due to previous addition of some small some lyophilic colloid is called protection. मतलब लायोफोबिक कोलाइड में आपने लायोफिलिक कोलाइड ऐड कर दिया, उसके बाद अगर आप बहुत कम अमाउंट ऑफ इलेक्ट्रोलाइट ऐड करते हैं तो उसका कोagulation नहीं होता है, इसी को हम कहते हैं प्रोटेक्शन। तो देखिए ये जो पार्टिकल आपको दिखाई दे रहा है ये है लायोफोबिक कोलाइड। इसमें हमने क्या किया, लायोफिलिक कोलाइड ऐड किए, तो ये लायोफिलिक कोलाइड क्या करते हैं, इस लायोफोबिक कोलाइड के पार्टिकल के चारों तरफ से या हर डायरेक्शन से क्या करते हैं, एक लेयर बना देते हैं। तो जब आप इलेक्ट्रोलाइट ऐड करोगे, मान लीजिए KCl आप ऐड करते हैं, तो ये इलेक्ट्रोलाइट पहले लायोफिलिक कोलॉइड के साथ इंटरेक्ट करेगा और वहाँ कंज्यूम हो जाएगा, लायोफोबिक कोलॉइड तक पहुँच ही नहीं पाएगा। तो ये वैसे ही है जैसा हमने आ, क्या देखा था, रस्टिंग का प्रिवेंशन देखा था। हम आयरन पर क्या करते हैं, जिंक की कोटिंग कर देते हैं। तो यहाँ पर भी ऑलमोस्ट वैसा ही है, लायोफोबिक पार्टिकल के सरफेस पर किसकी कोटिंग हो रही है, लायोफिलिक पार्टिकल की। ठीक है, तो जो भी इलेक्ट्रोलाइट है वो इससे इससे कंज्यूम हो जाएगा या इससे न्यूट्रलाइज हो जाएगा, लायोफोबिक कोलाइड तक नहीं पहुँच पाएगा। ऑब्वियस सी बात है, अगर आप बहुत ज़्यादा अमाउंट ऑफ इलेक्ट्रोलाइट यूज़ करते हैं तो तो कोगुलेशन हो ही जाएगा। ठीक है, अब प्रोटेक्टिंग कोलाइड कौन हुए, जो हमने लायोफिलिक कोलाइड ऐड किए हैं। अब कौन कौन प्रोटेक्ट प्रोटेक्टिंग कोलाइड कितना अच्छे से प्रोटेक्ट करता है ये भी तो हमें कंपेयर करना है, क्योंकि लायोफिलिक कोलाइड तो कई सारे हैं। अब कौन कितना ज़्यादा इफेक्टिव है प्रोटेक्शन के लिए, इसको हम कंपेयर करेंगे और इसको हम कंपेयर करते हैं गोल्ड नंबर से। ठीक है, so the protecting powers of different protecting colloid. तो ध्यान रखिए प्रोटेक्टिंग कोलाइड कौन होगा, lyophilic is expressed in terms of gold number. तो गोल्ड नंबर क्या है, ऐसा नहीं है कि कुछ सोने का बना हुआ नंबर है, बट सोने का यूज इसमें जरूर है, राइट। तो गोल्ड नंबर का मतलब यहाँ पर क्या है, ये क्या है, जो डिफरेंट प्रोटेक्टिंग कोलाइड्स हैं, जो डिफरेंट लायोफिलिक कोलाइड्स हैं, उनकी प्रोटेक्टिंग पावर को क्या कर रहा है, कंपेयर कर रहा है लायोफिलिक कोलाइड्स की। ठीक है, अब क्या है गोल्ड नंबर, उसको हम आ, देखते हैं। इसका डेफिनेशन बहुत खास है। देखिए, the minimum amount of the protective colloid in milligrams. तो देखिए पहले इतना समझ लीजिए, मिनिमम अमाउंट से क्या मतलब होता है, अगर 10 ग्राम से प्रोटेक्ट हो जा रहा है कम से कम तो 10 ग्राम ही यूज करेंगे, क्योंकि अगर 10 ग्राम से प्रोटेक्ट होता है तो 12 ग्राम से भी हो जाएगा, 15 ग्राम से भी हो जाएगा, 20 ग्राम से भी हो जाएगा। तो वो मिनिमम अमाउंट हमें लेना है, right. So the minimum amount of protective colloids, protective का मतलब ये कोई लायोफिलिक कोलाइड्स होगा और ऐसे कई सारे होते हैं। ठीक है, रिक्वायर्ड, इसकी जरूरत पड़ती है टू जस्ट प्रिवेंट, रोकने के लिए the coagulation of. अब देखिए दो को, दो कोलाइड इसमें यूज हो रहे हैं, एक है लायोफिलिक कोलाइड, एक है लायोफोबिक कोलाइड। लायोफिलिक कोलाइड वो कोलाइड है जिससे हम प्रोटेक्ट करने जा रहे हैं, किसको, लायोफोबिक कोलाइड को। अब लायोफिलिक कोलाइड तो अलग-अलग होंगे क्योंकि हम उन्हीं को कंपेयर कर रहे हैं, और उनकी मिनिमम अमाउंट तो वो भी अलग-अलग होगी, किसी में 10 ग्राम हो सकता है, किसी में 5, किसी में 4, किसी में और कम, किसी में और ज़्यादा, तो वो अमाउंट अलग-अलग हो सकती है। बट क्योंकि हम कंपेयर कर रहे हैं तो जिसको प्रोटेक्ट करना है उसको तो फिक्स मान लिया जाए, अदरवाइज कंपैरिजन होगा ही नहीं।
राइट। अगर सारे बच्चों का कितना आईक्यू लेवल है तो टेस्ट तो एक ही देना पड़ेगा, एक ही क्वेश्चन पेपर देना पड़ेगा, तभी हम कंपेयर करते हैं। बच्चे तो अलग-अलग हैं, अलग-अलग स्कोर करते हैं, बट क्वेश्चन पेपर एक ही होगा, तभी हम कंपेयर करेंगे। तो यहाँ पर भी बिल्कुल वही चीज़ हो रही है, हमने अलग-अलग लायोफिलिक कोलाइड्स को अलग-अलग लेना है, लेना है और उनका अलग-अलग स्कोर होगा। अलग-अलग स्कोर का मतलब कितना मिनिमम अमाउंट उनका चाहिए होगा लायोफोबिक कोलाइड को प्रोटेक्ट करने के लिए। अब लायोफोबिक कोलाइड जो है वो हमें फिक्स रखना पड़ेगा। तो वो क्या है लायोफोबिक कोलाइड? ये है गोल्ड सोल है भाई, ठीक है, गोल्ड सोल है, इसलिए इसको हम गोल्ड नंबर कहते हैं। गोल्ड सोल आपको पता है, ये गोल्ड सोल जो है ये लायोफोबिक कोलाइड है, ठीक है। अब इसका अमाउंट भी कम ज़्यादा हो सकता है, अगर आपने कम अमाउंट लिया तो कम, कम लायोफिलिक कोलाइड की ज़रूरत पड़ेगी। जैसे अगर आपने सौ, सौ एम एल को प्रोटेक्ट करना है तो कम, और थाउजेंड एम एल को प्रोटेक्ट करना है तो ज़्यादा, तो वहाँ भी अमाउंट वेरी हो सकता है, इसलिए उसको भी फिक्स कर देंगे। तो गोल्ड सेल के कितने प्रोटेक्ट करने हैं, टेन एम एल वॉल्यूम है। अब इस ये हो गया। अब जो हमने जिससे प्रोटेक्ट करना है, एक और चीज़ इसमें है, किससे प्रोटेक्ट करना है हमें, इलेक्ट्रोलाइट से प्रोटेक्ट करना है। तो इलेक्ट्रोलाइट का वॉल्यूम भी फिक्स कितना, वन एम एल, और उसका स्ट्रेंथ कॉन्सेंट्रेशन भी फिक्स, वो भी कितना, टेन परसेंट, ठीक है। परसेंटेज कॉम्पोजिशन हमने बताया है, जब हमने यूनिट ऑफ कॉन्सेंट्रेशन पढ़ाए थे तो percentage volume by volume, mass by volume हमने आपको बताया था, या mass by mass, weight by weight, ठीक होगा। तो ten percent solution of sodium chloride से प्रोटेक्ट करना है, ठीक है। तो एक बार फिर से मैं बता दूं किसको प्रोटेक्ट हम कर रहे हैं, टेन, सॉरी किसको हम प्रोटेक्ट कर रहे हैं, गोल्ड सोल को। ये एक लायोफोबिक कोलाइड है, इसका कितना अमाउंट लिया है, टेन एम एल लिया है। किससे प्रोटेक्ट कर रहे हैं, किससे प्रोटेक्ट कर रहे हैं, इलेक्ट्रोलाइट क्या है, एन ए सी एल, ठीक है। कितने एम एल उसके लिए, वन एम एल, उसका कितना कॉन्सेंट्रेशन है, टेन परसेंट। इतने को प्रोटेक्ट करने के लिए ten M L of gold sol को one M L of N A C L जिसका कि कॉन्सेंट्रेशन टेन परसेंट है, प्रोटेक्ट करने के लिए अलग अलग लायोफिलिक कोलाइड की जितनी मिनिमम क्वांटिटी लगती है मिलीग्राम्स में हम उसको एक्सप्रेस करते हैं, उसी को हम कहते हैं गोल्ड नंबर। और ये जो जितनी कम वैल्यू होगी उतना ही ज़्यादा क्या होगा, इफेक्टिव वो कोलाइड होगा प्रोटेक्शन के टर्म्स में, प्रोटेक्ट करने के टर्म्स में। So the smaller the value of gold number, greater will be the protecting power of protective colloid. Smaller the value of gold number, greater will be the protecting power of protective colloids. तो अलग-अलग कोलाइड हैं, यहाँ जो भी कोलाइड हैं ये सब लायोफिलिक कोलाइड हैं, और लायोफोबिक कोलाइड तो फिक्स है, गोल्ड सोल कितने, टेन एम एल, किससे प्रोटेक्ट कर रहे हैं, एन ए सी एल कितना है, वन एम एल, स्ट्रेंथ कितनी है, टेन परसेंट। तो देखिए जिलेटिन का इतना इतना होता है लगभग, केजिन ये मिल्क प्रोटीन है, इतना इतना होता है, हीमोग्लोबिन लगभग लगभग इतना, एग एल्बुमिन जो एग वाइट आप देखते हैं इतना, गम अरेबिक इतना, स्टार्च इतना, डेक्सट्रिन इतना। तो स्टार्च आप देखिए काफ़ी अच्छा क्या है, प्रोटेक्टिव कोलॉइड है। ठीक है, तो ये हमने प्रोटेक्शन की बात की। इसके बाद हमने एक टाइप पढ़ा था कोलॉइड का जिसमें हमने कहा था इमल्शन। तो इमल्शन क्या है दोस्तों, सिंपल सी बात है। Emulsion are the colloids in which both the disperse phase and dispersion medium are liquid. दोनों ही क्या होते हैं, लिक्विड होते हैं, उनको हम इमल्शन कहते हैं। तो कोई भी दो लिक्विड इमल्शन बना सकते हैं, बशर्ते वो एक दूसरे में मिक्स नहीं होने वाले हों, इमिसिबल लिक्विड हों। अगर आप वाटर और लेमन जूस का इमल्शन बनाओगे तो नहीं बनेगा, क्योंकि ये बहुत अच्छे से एक दूसरे में मिक्स हो जाते हैं। तो ये तो सोल्यूशन बनाएँगे। वाटर और अल्कोहल का बनाना चाहोगे नहीं बनेगा, वाटर और ऑयल का बनाना चाहोगे बनेगा, क्योंकि ये दोनों क्या है, इमिसिबल लिक्विड हैं। बट अगर आप वाटर और ऑयल को मिलाओ तो ये बहुत जल्दी एक दूसरे से सेपरेट हो जाते हैं। जब मिसिबल ही नहीं है तो हेट्रोजीनियस मिक्सचर बनना भी मुश्किल है, ये तो दो सेपरेट लेयर बनाएँगे। इसलिए किसकी ज़रूरत पड़ती है, इमल्सीफायर की ज़रूरत पड़ती है। ठीक है, सो इमल्सीफायर क्या है, Emulsifier are the substances which provide stability to the emulsion. अगर आप एक कंटेनर में क्या ले लो, वाटर ले लो और इसके ऊपर ऑयल डाल दो, तो आपको पता है वाटर अलग लेयर बनाएगा, ऑयल अलग लेयर बनाएगा, ये मिक्स ही नहीं होंगे। और अगर आप इसको बहुत ज़्यादा शेक कर दो, टेस्ट ट्यूब में अगर आप लेके इसको बहुत ज़्यादा शेक कर दो, तो थोड़ी देर के लिए मिक्स हो जाएँगे, फिर सेपरेट हो जाएँगे। बट इमल्शन बनने के लिए भी मिक्सिंग होना ज़रूरी है, चाहे वो हेट्रोजीनियसली मिक्स क्यों ना हो, बट मिक्सिंग होना ज़रूरी है। तो अगर हम घर पे भी इमल्शन बनाएँगे तो आप क्या कीजिए, इसमें थोड़ा सा डिटर्जेंट घोल दीजिए या सोप, लिक्विड सोप इसमें घोल दीजिए, तो अभी ऑयल और जो वाटर है वो इतना इजीली सेपरेट नहीं होंगे, काफ़ी देर तक एक दूसरे के कांटेक्ट में रहेंगे। तो सोप क्या है, इमल्सीफायर है। तो इमल्सीफायर क्या है, ऐसे सब्सटेंस जो क्या करते हैं, इमल्शन को स्टेबिलिटी देते हैं। तो इसके साथ साथ गम भी है, जिलेटिन भी है। ठीक है, ये है इमल्सीफायर। और जो मिल्क है ये एक नेचुरल कोलॉइड है और इसमें इमल्सीफायर होता है जिसको हम कहते हैं केजिन मिल्क प्रोटीन, और साथ में लेसिथिन भी होता है। ठीक है, अब इमल्शन भी दो टाइप के होते हैं दोस्तों, एक है ऑयल इन वाटर O W type emulsion, इसका क्या मतलब है, नाम से पता चल रहा है। In this type of emulsion disperse phase is oil और fat and the dispersion medium is water, for example milk. मतलब ऑयल और फैट किसमें डिस्पर्स है, मिल्क में और वाटर में डिस्पर्स है, तो उसको हम ओ डब्ल्यू टाइप कहते हैं। इसका ऑपोजिट डब्ल्यू ओ टाइप, तो ये क्या है, in this type of emulsion disperse phase is water, opposite हो गया, and dispersion medium is oil और फैट। एग्जाम्पल है बटर एंड कोल्ड क्रीम। तो यहाँ पर जो ऑयल और फैट है वो ज़्यादा होगा, वाटर कम होगा, ठीक है। तो ये नंबर टू होना चाहिए था। तो ये दो टाइप के इमल्शन हमने पढ़े। अब एक लास्ट टॉपिक इसमें बचा है एप्लीकेशन ऑफ कोलॉइड्स। तो जो कोलॉइड है उनका हमारी डेली लाइफ में बहुत ज़्यादा एप्लीकेशन है। Number one, Cottrell smoke precipitator क्या है देख लेते हैं। स्मोक is a colloid, हमने पहले कहा है कि स्मोक क्या है, एक कोलॉइड है। और जो हार्मफुल चार्ज पार्टिकल हैं सच एज कार्बन हो सकता है, आर्सेनिक हो सकते हैं और भी कई पार्टिकल हो सकते हैं जो चार्ज होते हैं। तो अगर ये स्मोक क्या होगा, एयर में मिक्स हो जाएगा, तो ये जो चार्ज पार्टिकल हैं और भी कई सारे हो सकते हैं कार्बन आर्सेनिक के अलावा, ये बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम करते हैं। रेस्पिरेटरी डिजीजेज जो ह्यूमंस में होती हैं ये उनके लिए काफ़ी रिस्पॉन्सिबल होते हैं। तो अगर कोई स्मोक है किसी फैक्ट्री या किसी कंस्ट्रक्टर कंस्ट्रक्शन साइट से निकल रहा है तो पहले इन जो चार्ज पार्टिकल हैं इनको अलग कर दिया जाता है। तो कैसे अलग कर, करा जाएगा, these can be precipitated by bringing them in contact of oppositely charge metal plates. तो ये भी प्रेसिपिटेशन या कोगुलेशन का ही एक फॉर्म है, एग्जाम्पल है। तो है क्या बेसिकली, मान लीजिए ये क्या है, स्मोक है जो किसी कंस्ट्रक्शन साइट या किसी फैक्ट्री से निकल रहा है और इसमें बहुत सारे क्या होंगे, अनबर्न्ड चार्ज पार्टिकल होंगे, ठीक है, पार्टिकुलेट मैटर भी जिसको हम कहते हैं। तो ये क्या करेगा, रेस्पिरेटरी डिजीज कर सकता है। तो इस चार्ज पार्टिकल को हम मेटल इलेक्ट्रोड्स में से पास करवाते हैं और इसमें बहुत सारी प्लेट्स लगी होती हैं ऑपोजिटली चार्ज की, हाई वोल्टेज इसमें अप्लाई करके बहुत ज़्यादा चार्ज अप्लाई किया जाता है। तो मान लीजिए जो चार्ज पार्टिकल है वो पॉजिटिवली चार्ज है मान लीजिए, तो ये सारी मेटल प्लेट पे कैसा चार्ज होगा, नेगेटिव चार्ज होगा। तो जब स्मोक इसके कांटेक्ट में आएगा तो जो चार्ज पार्टिकल है वो प्रेसिपिटेट होके यहाँ रह जाएँगे और जैसे जैसे ये भारी होंगे फिर ये नीचे गिर जाएगा। तो इसको हम कहते हैं प्रेसिपिटेटेड ऐश, ठीक होगा। और जो गैसेज यहाँ से जाएँगी बाहर ये होंगी free from these carbon, arsenic and some other charge particles. तो वो जो पार्टिकुलेट मैटर है जो बहुत ज़्यादा खतरनाक होता है इन्वायरमेंट के लिए या ह्यूमन बीइंग के लिए, उसको हम यहाँ से निकाल देते हैं। तो ये भी कोगुलेशन का ही एक एग्जाम्पल है। तो इस डिवाइस को हम कहते हैं कॉट्रल स्मोक प्रेसिपिटेटर। दूसरा, ज्योग्राफी में आपने जरूर पढ़ा होगा फॉर्मेशन ऑफ डेल्टा। जैसे आपने पढ़ा है गंगा ब्रह्मपुत्र का डेल्टा बनता है, सुंदरबन डेल्टा वेस्ट बंगाल और बांग्लादेश की बाउंड्री पे जो है तो ऐसा क्यों होगा? क्योंकि जो रिवर वाटर है ये मडी होगा जनरली होता है, और इसमें कई सारे चार्ज पार्टिकल होते हैं, क्ले के, सैंड के और कई सारे मिनरल्स के। तो ये भी एक कोलॉइड आप मान सकते हैं इसको, या होता है कोलॉइड, ठीक होगा। सो, और सी वाटर में आपको क्या पता है, कई सारे इलेक्ट्रोलाइट होते हैं, सॉल्ट होते हैं, इसलिए सी वाटर क्या होता है, खारा या नमकीन होता है, सॉल्टी होता है। तो बेसिकली क्या है, रिवर वाटर कैसे काम कर रहा है, कोलॉइड की तरह काम कर रहा है, और जो सी वाटर है वो इलेक्ट्रोलाइट की तरह काम कर रहा है। तो आपको पता है जब इलेक्ट्रोलाइट्स कोलॉइड के कांटेक्ट में आएगा तो क्या कर देगा, उसका प्रेसिपिटेशन कर देगा। So when this two meets, coagulation of river water takes place. So colloidal particles settle down, as the result the level of river bed rises and deltas are formed. तो डेल्टा क्या है, अगर आपने ज्योग्राफी में पढ़ा होगा तो जहाँ पर नदी का पानी क्या करता है, समंदर के पानी से मिलता है। तो समंदर का पानी खारा है तो वो नदी के पानी को क्या कर देगा, प्रेसिपिटेट कर देगा। उसमें जो सैंड है या बाकी जो, आ, बाकी जो भी पार्टिकल्स हैं उनको डिपॉजिट करेगा। डिपॉजिट करेगा तो यहाँ जो स्लोप पहले था इसके कांटेक्ट में आने से पहले वो बढ़ जाएगा ऊपर, मतलब rising of the river bed. इसकी वजह से क्योंकि रिवर को एक सीधा स्लोप नहीं मिलेगा बहने के लिए तो वो फैल जाती है, फिंगर लाइक स्ट्रक्चर में फैल जाती है। तो यही जो फॉर्मेशन है इसको हम कहते हैं डेल्टा। और यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है एक नदी क्या है, कई सारी किस्में चेंज हो गई है, डिस्ट्रीब्यूटरीज में चेंज हो गई है, ठीक है। यहाँ सेडिमेंट डिपॉजिट है और ये जो रिवर का ऐसा जो पाथ होता है प्लेन में जो देखने को मिलता है इसको हम कहते हैं मिएंडर, ठीक है। अगर आपने ज्योग्राफी में पढ़ा होगा, जो सीधा जब बहुत ज़्यादा स्लोप में रिवर बहती, बहती है तो इस तरीके का पाथ नहीं लेती है, ऐसा पाथ आपको प्लेन या वैलीज में देखने को मिलता है, इसको हम कहते हैं मिएंडर, ठीक है। तो जब बहुत ज़्यादा प्लेन होगा, रिवर को आगे स्लोप नहीं मिलेगा, तो ये इस तरीके से फैल के कई सारे फिंगर लाइक प्रोजेक्शन बनाती है, इसी को हम कहते हैं डेल्टा। तो यहाँ पर देखिए इनको हम कह रहे हैं डिस्ट्रीब्यूटरीज, मतलब एक रिवर की जो मेन स्ट्रीम थी रिवर की वो कई सारे स्ट्रीम में टूट गई, इसको हम कहते हैं डिस्ट्रीब्यूटरीज। और इसका ऑपोजिट क्या होता है, ट्रिब्यूटरीज, मतलब कई सारी नदियाँ मिलके एक मेन नदी में जुड़ जाती हैं, तो इसको हम कहते हैं ट्रिब्यूटरीज। तो ट्रिब्यूटरीज जो हायर रिशेज हैं वहाँ मिलेगी जहाँ से नदी निकल रही है या रास्ते में जुड़ती जाती हैं, और डिस्ट्रीब्यूटरीज जब नदी फैल जाती है ओशन में एंटर करने के लिए due to formation of delta. तो अगेन ये भी एग्जाम्पल है किसका, किसका एग्जाम्पल है, ये भी कोगुलेशन ऑफ कोलॉइड का एग्जाम्पल है। एक लास्ट हम डिस्कस कर लेते हैं Coagulation of blood by ferric chloride और एलम। तो कभी आपके हाथ में या बॉडी कहीं बॉडी में क्या लगा होगा, कट जरूर लगा होगा, किसी भी चीज़ से, ब्लेड का हो सकता है, नाइफ का हो सकता है। तो घरों में हम क्या करते हैं, फिटकरी अप्लाई कर देते हैं, एलम ही फिटकरी है या लैब में आपको फेरिक क्लोराइड भी मिल जाएगा। तो इससे क्या हो जाता है, ब्लड क्लॉट हो जाता है। तो ब्लड का जो क्लॉटिंग है वो भी क्या है, कोगुलेशन ऑफ कोलॉइड ही है, क्योंकि आपको पता है ब्लड एक कोलॉइड है और कोलॉइड में अगर आप क्या करोगे, इलेक्ट्रोलाइट ऐड करोगे तो ब्लड की क्लॉटिंग हो जाती है और वो फ्लो नहीं होता है, राइट। और भी कई सारे एग्जाम्पल आप देखेंगे एनसीईआरटी एक्सरसाइज में। So this is all about the colloid, their application. और इसी के साथ ये जो हमारी सीरीज थी Surface Chemistry की, ये टोटल छः पार्ट में क्या हो गई है, फिनिश हो गई है। तो आपको ज़रूर ये पूरी सीरीज समझ में आई होगी, तो ध्यान से देखिए, बार-बार देखिए, और इनकेस आपका कोई डाउट है तो प्लीज़ कमेंट कीजिए। And thank you very much for watching this video. Thank you.